देखिए बच्चों, ये हमारा नेक्स्ट पैराग्राफ है, देखने में काफ़ी डरावना है। JEE Advanced का प्रॉब्लम है तो पेशेंस तो आपको रखना ही पड़ेगा, ठीक है। <clears throat> करें शुरुआत। इस पैराग्राफ से रिलेटेड बच्चों दो सवाल आपसे पूछे जाएँगे, ठीक है, दो सवाल आपसे पूछे जाएँगे, लेकिन ये आपको दिख नहीं रहा है, थोड़ा सा हम इसको सही कर देते हैं आपको, ये ठीक है। <clears throat> अब दिख रहा होगा आपको फाइव और सिक्स है। फाइव में आपसे कंपाउंड आर पूछा जा रहा है, सिक्स में आपसे कंपाउंड एस पूछा जा रहा है। इस पैराग्राफ में देखिए बच्चों, पढ़ते हैं, ठीक है, फिर बात समझ में आएगी धीरे धीरे आपको, उबना नहीं, पेशेंस रखना। <clears throat> एन ऑर्गेनिक एसिड, देखिए एसिड है पी और मोलेकुलर फॉर्मूला ये दे रखा है, ठीक है। और एसिड है बच्चों, देखो एसिड सल्फोनिक हो सकता है, एसिड कार्बोक्सिलिक हो, हो सकता है, लेकिन यहाँ पर O2 है, दो ऑक्सीजन है, तो दो ऑक्सीजन से मिलकर बनने वाला जो एसिड होगा वो COH वाला होगा, ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिड है। अच्छा, इसका DU भी निकाल लेते हैं लगे हाथ, उससे क्या होता है, स्ट्रक्चर गेस करने में हेल्प मिलता है। तो कार्बन की संख्या प्लस का वन, माइनस का हाइड्रोजन की संख्या डिवाइडेड बाय टू, बाकी है ही नहीं हाइड्रोजन नाइट्रोजन। तो बच्चों ये ट्वेल्व माइनस का सिक्स, सिक्स हो रहा है, सिक्स डी यू, ठीक है। अब सिक्स डी यू को लेकर बहुत सारे स्ट्रक्चर पॉसिबल हो सकते हैं, बहुत सारे स्ट्रक्चर पॉसिबल हो सकते हैं, बट आप इसके ऑप्शन को देखोगे ना, ऑप्शन को देखो तो ऑप्शन को देखने से पता लगता है एक बेंजीन रिंग तो है, मतलब एक बेंजीन रिंग को कंसीडर करते हुए ही आपको स्ट्रक्चर गेस करना है, समझ रहे हो ना बात। देखो आर या एस कोई भी देख लो, और भी कुछ ना कुछ क्लू देगा, मतलब ये तो हमने ऑप्शन को देखकर पता किया है। कहता है can easily be oxidise to dibasic acid. Dibasic acid का मतलब होता है जिसमें दो सी ओ एच ग्रुप लगे हुए होते हैं, ठीक है। एन ऑर्गेनिक एसिड है, एक तो एसिड सबसे पहला नंबर इसमें है ही, वो तो है ही। बच्चों अगर हम स्ट्रक्चर बनाना शुरू करें तो देखो एक बेंजीन तो होगा ही होगा, होगा ना। कितने कार्बन हो गए यहाँ? छः, छः कार्बन हो चुके हैं। टोटल कार्बन कितने हैं? ग्यारह। ग्यारह में से बच्चों एक बोला है, और आगे बढ़ते थोड़ा सा समझ में आएगा, एक सी ओ एच ग्रुप है इसमें। फिर कहता है कि ये जो कंपाउंड है, ये जो कंपाउंड है easily oxidise to di basic acid, मतलब इसका ऑक्सीडेशन मतलब benzene, benzene derivative, benzene derivative. देखो टोटल कितने, ग्यारह कार्बन है ना, तो छह कार्बन ही हुआ है। इसका मतलब पाँच कार्बन का चैन अभी इससे लगेगा, इस बेंजीन से लगेगा, और उसका जब ऑक्सीडेशन होगा तो डाई बेसिक एसिड बनेगा। डाई बेसिक एसिड बनने का मतलब यह है, डाई बेसिक एसिड बनने का मतलब यह है कि दो सी ओ एच ग्रुप होंगे। एक सी ओ एच ग्रुप तो ऑलरेडी पहले से ही है, देखो यहाँ पर, ठीक है, और दूसरा है आएगा ऑक्सीडेशन के बाद। कहता है which react with ethylene glycol, और देखिए क्लू दे रहा है, कहता है कि इसके ऑक्सीडेशन के बाद इथाइलिन ग्लाइकोल, आप समझ रहे हो ना, इथाइलिन ग्लाइकोल होता है बच्चों C H two O H O H. कहता है कि डाई बेसिक एसिड जो होगा, डाई बेसिक एसिड जो होगा वो इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ जब रिएक्शन करता है तो प्रोड्यूस करता है एक पॉलीमर, और वो पॉलीमर डेक्रोन। जैसे ही ये बात बोला ना, बहुत हद तक क्लियर हो गया सारा खेल। अब आपको ये बात पॉलीमर से देखिए इस क्वेश्चन को लिंक किया है, एक ही क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ों पूछने का। बच्चों आपने पॉलिस्टर पढ़ा होगा, ये बच्चों टेरेथैलिक एसिड क्या है, टेरेथैलिक एसिड। टेरेथैलिक एसिड का जब हम इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्शन करवाते हैं, टेरेथैलिक एसिड का जब इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्शन करवाते हैं, समझ रहे हो ना बात को, टेरेथैलिक एसिड का जब हम इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो रिएक्शन करवाने के बाद, रिएक्शन करवाने के बाद जो है बच्चों जो पॉलीमर मिलता है उसी को हम लोग टेरिलीन बोलते हैं, डेक्रोन बोलते हैं, और ये एक पॉलिस्टर होता है। तो ये जो डाई बेसिक एसिड के बारे में बोल रहा था ना, वो डाई बेसिक एसिड यही था, वो डाई बेसिक एसिड यही था। इसका मतलब क्या हुआ पता है? इसका मतलब जो हमारा पी कंपाउंड है ना, पी कंपाउंड, उसमें एक सी ओ एच है और दूसरा ग्रुप जो है ना वो यहाँ पर है, यहाँ लगा हुआ है।
अब देखो छः एक सात कार्बन हो चुका है, अभी भी हम हमें चार कार्बन सेट करने हैं। और डी यू कितना सेट हो गया, तीन एक चार और एक पाँच इसमें हो गया, एक डी यू मतलब एक डबल बॉन्ड और आएगा। और पढ़ते हैं, देखो क्या बोलता है, कहता है अपॉन ओजोनोलाइसिस पी, पी का ही ओजोनोलाइसिस करना है, इसी का, gives an aliphatic ketone as one of the product. Aliphatic ketone as one of the product बोल रहा है बच्चों, as aliphatic ketone as one of the product बोल रहा है। समझ रहे हो ना बात को? तो देखो कैसे बनाएँगे अब। तो देखो बच्चों हम क्या करेंगे, हमें टोटल चार कार्बन अभी और सेट करने हैं इसमें, तो सी एच यहाँ कर दो, और ओजोनोलाइसिस करना है तो एक डबल बॉन्ड भी यहाँ लगा दो, यहाँ डबल बॉन्ड लगा नहीं सकते तो एक कार्बन यहाँ देना ही पड़ेगा। फिर उसके बाद यहाँ कार्बन देकर एक सी एच थ्री इधर दे दो और एक सी एच थ्री इधर दे दो। अब जैसे ही आप इसका ओजोनोलाइसिस करोगे, जैसे ही आप इसका ओजोनोलाइसिस करोगे तो आपको पता है यहाँ से बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। बॉन्ड ब्रेक होने के बाद क्या होगा बच्चों, ये, ये वाला पार्ट जो है, नीचे वाला पार्ट जो है आपको क्या देगा, कीटोन देगा। नीचे वाला पार्ट क्या दे देगा, कीटोन बोले तो एसीटोन दे देगा, और ये देगा as one of the product. तो ये अभी तक यहाँ से लेकर यहाँ तक जो भी इंफॉर्मेशन दिया है ना, वो इंफॉर्मेशन बेसिकली आपको स्ट्रक्चर गेस करने के लिए दिया है। समझ में आ रहा है क्या? फिर से देखो मैं आपको समझाता हूँ। कोई ऑर्गेनिक एसिड है, मतलब उसमें एक सी ओ एच ग्रुप है, कैसे पता लगा, दो ओ टू दिया हुआ है। मोलेकुलर फॉर्मूला यहाँ पर देखो कार्बन की संख्या ग्यारह है, कार्बन की संख्या ग्यारह का मतलब ये हो गया कि बहुत बड़े स्ट्रक्चर और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बन सकते हैं। इसका डी यू भी हमने निकाला, डी यू आया सिक्स। फिर कहता है उसको इजिली ऑक्सीडाइज किया जाता है, उसका ऑक्सीडेशन जब करते हैं तो डाई बेसिक एसिड बनता है। डाई बेसिक एसिड का मतलब दो सी ओ एच ग्रुप आते हैं उस कंपाउंड में। फिर कहता है उसका जब हम इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो पॉलीमर डेक्रोन बनता है। पॉलीमर डेक्रोन बनने का मतलब यह हो गया कि ये तो टेरिथैलिक एसिड है, मतलब एक सी ओ एच यहाँ पर है और एक सी ओ एच यहाँ से आया है ऑक्सीडेशन के बाद, ठीक है, ये ऑक्सीडेशन के बाद आया है। लेकिन हमें तो पी गैस करना है ना, तो पी गैस करने के लिए एक बात तो तय हो गया कि यहाँ पर एक बेंजीन रिंग है और यहाँ पर एक सी ओ एच है, और चूंकि ऑक्सीडेशन के बाद टेरेथैलिक एसिड बनना है, सी ओ एच ग्रुप यहाँ पर आएगा, तो इसका मतलब जो भी बाकी के कार्बन होंगे वो इस पैरा पोजीशन पर आएंगे।
अब उसको बनाने के लिए, स्ट्रक्चर गेस करने के लिए, बनाने के लिए इसमें बोला है कि अपॉन ओजोनोलाइसिस, ओजोनोलाइसिस करने पर जो पी है, पी वो एलिफेटिक कीटोन देता है। क्या देता है? कीटोन। अब आपको पता है कि ओजोनोलाइसिस से कीटोन मिलने का मतलब है कि डबल बॉन्ड है, सी डबल बॉन्ड सी है, और हमें टोटल चार कार्बन सेट करने हैं, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर सी एच, फिर सी एच और सी एच थ्री ऐसे ऐसे करके कर दिया। तो देखो बच्चों कीटोन भी मिल जाएगा ओजोनोलाइसिस से, और इसके ऑक्सीडेशन से देखो यहाँ पर ये, ये बेंजाइलिक कार्बन है, आपको पता है बेंजाइलिक कार्बन के पास जब एक हाइड्रोजन होता है कम से कम, तो उसको हम strong oxidising agent K M N O four के साथ जब उसका रिएक्शन करवाते हैं, ऑक्सीडेशन करवाते हैं, तो ये पूरा का पूरा ग्रुप सी ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब ये हमारा पी है, गैस हो चुका है, और ये ओजोन सॉरी ऑक्सीडेशन के बाद मिलेगा। और इसी का जब हम इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्शन करवा दें, इसी का अगर हम इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्शन करवा दें तो हमें टेरेथैलिक एसिड मिलेगा। बोले तो सॉरी टेरेथैलिक एसिड का ग्लाइकोल के साथ टेरिलीन मिलेगा, डेक्रोन मिलेगा। यहाँ से यहाँ तक जो है ना, जो कुछ भी इंफॉर्मेशन दे रखा था वो इंफॉर्मेशन था बच्चों पी के स्ट्रक्चर को गेस करने के लिए, और पी का स्ट्रक्चर फाइनली हम लोगों ने गेस कर लिया है। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। यहाँ तक टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, जल्दबाजी नहीं, जल्दबाजी करेंगे तो फिर कहाँ से क्वेश्चन सॉल्व होगा भाई। कोई नीट का एग्जाम है क्या कि फटाक से देखे और टिक मार दिए? एक ही क्वेश्चन में बहुत कुछ पूछ लेता है, इसलिए पेशेंस। फिर कहता है बच्चों P undergoes the following reaction sequence to furnish R. देखो अब यहाँ पर, अब नीचे में इसको नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा। कहता है पी के ऊपर इतने अत्याचार आपको करने, इतने एक्सपेरिमेंट करने हैं, फिर क्यू आएगा, क्यू के ऊपर आपको ये सब करना है, फिर आर आएगा, और देखो यहाँ पर आर पूछा है आपसे। ठीक है, देखो बच्चों इस आर को भी देखकर आप पता कर सकते हो, देखो आर को भी देखकर पता कर सकते हो, है ना, बेंजीन बेंजीन तो है ही। उसके बाद बच्चों देखो यहाँ पर जो लिंकेज है वो इसमें देखो पैरा पर है एक दूसरे, पैरा पर है एक दूसरे के, ये दोनों ऑर्थो पर है। ठीक है, वो तो गेस करेंगे क्या आएगा नहीं आएगा। तो हमने पी तो गेस कर लिया है, ठीक है, तो पी गेस कर लिया है। चलो क्वेश्चन पहले सॉल्व करते हैं फिर बात करेंगे। पी के ऊपर देखो बच्चों एच टू पी डी किया गया है। आपको पता है कि एच टू पी डी के प्रेजेंस में जब हम करते हैं, पी डी चारकोल के प्रेजेंस में, तो क्या होता है, ये अल्कीन जो है ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, अल्केन में कन्वर्ट हो जाता है। थोड़ा कलर भी चेंज करना पड़ेगा बीच बीच में।
सी ओ एच, यहाँ पर बच्चों सी एच टू, फिर यहाँ सी एच और यहाँ पर सी एच थ्री और यहाँ पर सी। बहुत आसान क्वेश्चन है, देखने में बहुत लंबा लग रहा है, टाइम भी लगेगा थोड़ा, बट आसान है। S O C L two, S O C L two आपको पता है ये कार्बोक्सिलिक एसिड का जब हम S O C L two के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी ओ सी एल में कन्वर्ट हो जाता है। केवल बस इंफॉर्मेशन पता हो तो आप ये क्वेश्चन तुरंत सॉल्व कर दोगे, है ना। ये हो गया। अब देखो यहाँ पर ग्रिग्नार्ड है, ग्रिग्नार्ड आपको पता है मिथाइल एम जी बी आर दिया हुआ है, मिथाइल एम जी बी आर दिया हुआ है, तो क्या करेंगे, तो आपको पता है कि ये जो मिथाइल एम जी बी आर है ये निगेटिव, यहाँ वैसे निगेटिव नहीं लिखते हैं, पार्शियल निगेटिव पार्शियल पॉजिटिव लिखते हैं। तो ये पूरा बॉन्ड कहने का मतलब ये न्यूक्लियोफाइल बनकर इसके ऊपर अटैक करेगा, एस एन ए मैकेनिज्म लगेगा और ये यहाँ से फाइनली निकल जाएगा। तो फाइनली क्या होगा, फाइनली बच्चों यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर मिथाइल और नीचे में क्या है, ये बार बार ऐसे ही लिखना पड़ा है, ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। ये भी हो, चलो ले लिया हमने। अब क्या दिया है, sodium borohydride N A B H four. N A B H four क्या करता है, N A B H four का काम है बच्चों, ठीक है, इस, इस कीटोन को, कार्बोनिल को अल्कोहल में कन्वर्ट करना। तो ये क्या करेगा, इसको अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। चलो कर देते हैं। यहाँ ओ एच हो गया, यहाँ सी एच थ्री लगा दिया, यहाँ पर बच्चों सी एच टू दे दिया, यहाँ सी एच दे दिया, इधर एम ई दे देता हूँ, इधर एम ई दे देता हूँ। ये जो मिला ना वो क्यू है, वो क्या है, क्यू है, ठीक। अब इन सबको मिटाऊंगा मैं, क्यू को उधर पड़ा रहने देते हैं साइड में। ये क्यू हो गया हमारा। अब क्यू के ऊपर देखो क्या होना है, एच सी एल। अब आपको पता है ये अल्कोहल है, अल्कोहल का जब हम एच सी एल के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो सबसे पहला नंबर क्या होगा बच्चों, ये यहाँ पर प्रोटोनेशन करेगा। प्रोटोनेशन के बाद फिर क्या होगा, सी एल का अटैक होगा यहीं पर, ये एच टू ओ निकलेगा, कार्बोकेटाइन बनेगा। चाहो तो आप एस एन वन लगा लो, चाहो एस एन टू लगा लो, दोनों हो जाएगा टू डिग्री। तो फाइनली जो है आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, फाइनली आपको यहाँ पर एक सी एच सी एल लगा देना, एम ई लगा देना, और बच्चों ये बार बार ऐसे लिखना पड़ रहा है, नीचे वाले को ऐसे मैंने कर दिया, ठीक है।
फिर उसके बाद बच्चों देखो यहाँ पर है ये, ये जो भी बना है इसके ऊपर एम जी, एम जी और ईथर लिया हुआ है। तो आप देखो एम जी ईथर लेने का मतलब क्या हुआ, एम जी ईथर लेने का मतलब ये हुआ कि ये जो अल्काइल हैलाइड है, अल्काइल क्लोराइड है, ये ग्रिग्नार्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, होगा ना। तो सी एच इधर लिख देता हूँ एम जी सी एल और यहाँ पर सी एच थ्री, ठीक, ग्रिग्नार्ड हो गया। फिर उसके बाद देखो क्या दिया हुआ है, सी ओ टू दिया हुआ है। तो आपको पता है बच्चों, और नीचे ऐसे जैसे वैसे, ठीक है। फिर उसके बाद देखो बच्चों सी ओ टू है, इसका रिएक्शन किससे करवाना है, सी ओ टू से, सी डबल बॉन्ड ओ। अब आपको पता है ये ग्रिग्नार्ड क्या होता है, Grignard is the source of carbanion, Grignard is the source of carbanion. तो यहाँ निगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, तो ये निगेटिव कार्बेनाइन न्यूक्लियोफाइल बन के अटैक करेगा इस पर, ये खुल जाएगा और ये फाइनली यहाँ से टूट जाएगा। नीचे बना रहा हूँ स्ट्रक्चर। तो जैसा कि आप समझ चुके होंगे ये सी एच थ्री और इस कार्बन से सी ओ ओ माइनस, बाद में देखो यहाँ पर हाइड्रोलाइसिस भी किया हुआ है, इसका हम लोग ओ एच कर देना है इसको। नीचे में अब जो भी है उसको मैं अच्छे से लिख देता हूँ। देखो टाइम जरूर लगा है ना क्वेश्चन को अच्छे से करने के लिए, और अच्छे से करने के लिए टाइम तो लगेगा ही, लेकिन ये क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। आर, आर मिल गया, देखो यही तो आर है, और चाहिए क्या था हमें, आर ही तो चाहिए था। तो पहला, पहला देखो, पहला गेस करते हैं बच्चों, ये दोनों तो बिल्कुल भी नहीं होगा, C H two C H ये भी नहीं होगा, ये हो जाएगा। देखो है ना, ये मिथाइल है, इस कार्बन पर सी ओ एच जो बना अभी पैरा पोजीशन पर ये लगा हुआ है। इस प्रकार से देखो हमने आर बना लिया, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन एस को लेकर है, और एस जो है ना वो पी पर सारे एक्सपेरिमेंट हुए हैं। इसका मतलब ये सब जो हमने बनाया है अब ये सबको मिटा देने में ही फायदा है। पी से एस बनाना, देखो पी से एस बना लेते हैं, चलो बहुत बढ़िया। सबसे पहला number H two P D लिया है चारकोल, तो आपको पता है ये अल्कीन जो है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अल्केन में।
ठीक, फिर उसके बाद बच्चों अमोनिया के साथ जब हम हीट करेंगे इसको, तो आपको पता है जब अमोनिया के साथ हीट करते हैं यहाँ से तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ से डिहाइड्रेशन होगा, एच टू ओ निकलेगा यहाँ से, ठीक है, और फाइनली बनाएगा ये एमाइड। क्या बनाएगा? एमाइड बनाएगा। और नीचे जैसे बच्चों वैसे बार बार लिखना पड़ेगा। फिर उसके बाद देखो और आगे बच्चों B R two N A O H, अब देखो ये एमाइड बन चुका है और B R two plus N A O H मतलब हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। केवल इंफॉर्मेशन पता हो, समझ रहे हो ना बात। यहाँ देखो कोई मैकेनिज्म नहीं पूछा है इस क्वेश्चन में, है ना। इंफॉर्मेशन अगर आपको पता हो अच्छे से, ठीक है, तो आप ये क्वेश्चन कर लोगे। लेकिन क्वेश्चन लेंदी है, लेंदी मतलब बड़ा है, सोचने वाला है। एक ही क्वेश्चन में देखो कितने क्वेश्चन पूछा है इसने, ठीक है। हाँ, तो ये बात कर रहे थे हम लोग हॉफमैन ब्रोमामाइड। हॉफमैन ब्रोमामाइड में क्या होता है बताइए। हॉफमैन ब्रोमामाइड में यहाँ से ये सी ओ हट जाएगा और ये एन एच टू इसके ऊपर आकर चिपक जाएगा। ये भी लगा दिया, चलो बहुत बढ़िया। नीचे बच्चों जो लिंकेज वैसे ही चल लिखा आ रहा है। फिर उसके बाद देखो ये बन गया वन डिग्री का एमीन। क्या बन गया? वन डिग्री एमीन बन गया, एरोमेटिक एमीन है। अब आपने पढ़ा होगा कार्बाइल एमीन रिएक्शन। एमीन से आइसोसाइनाइड बनाने के लिए C H C L three plus का के ओ एच के साथ रिएक्शन करवाते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली किस में कन्वर्ट हो जाएगा? एन एच टू किसमें कन्वर्ट होता है? एन एच टू किसमें कन्वर्ट होगा बच्चों? आइसोसाइनाइड। और नीचे जैसे वैसे ही रहेगा, ये भी हो गया। चलो फिर उसके बाद एच टू पी डी फिर से लिया है, तो ये जो आइसोसाइनाइड है बच्चों, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड होगा ना, समझ लो बात, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड होगा। तो जब हम इसका रिडक्शन करेंगे, हाइड्रोजनेशन करेंगे एच टू पी डी के प्रेजेंस में, पी डी चारकोल के प्रेजेंस में, तो ये, ये जो आइसोसाइनाइड है ये रिड्यूस होकर टू डिग्री के एमीन में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे होगा टू डिग्री? ये बनेगा एन एच, ये बन जाएगा सी एच थ्री, और नीचे अब जो था वो लिखने का टाइम आ चुका है। तो इस तरह से फाइनली हमने प्रोडक्ट निकाल लिया। ये जो प्रोडक्ट मिला हमें ये एस हो गया, ठीक है। अब हमें गेस करना है ऑप्शन।
देखो ये वन डिग्री का एमीन है, नहीं होगा, नहीं होगा, या तो ये होगा या तो ये होगा। अब आपको पता है कि पैरा सब्सटीट्यूटेड ही हमारा पी था तो यही होगा, ये ऑर्थो सब्सटीट्यूटेड है तो ये तो नहीं होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? तो बहुत ही आसान और शानदार क्वेश्चन था। ठीक है।